Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज हम अपने Linked List के Playlist का वीडियो नंबर 22 करने जा रहे हैं, ठीक है। Leetcode नंबर 143, मीडियम मार्क्ड है, बट इसको बहुत ईजिली हम लोग तीन अप्रोचेस से बना लेंगे, है ना। देखते हैं क्वेश्चन क्या है। इसको Amazon, Microsoft और OYO रूम्स में पूछा है। Reorder list, you are given the head of a singly linked list, the list can be represented as L zero, L one and so on, L N minus one, L N, ठीक है। आपको इसको कुछ, इसको कुछ इस तरह रीऑर्डर करना है। पहले वाले नोड को दूसरे वाले नोड से, लास्ट वाले नोड से कनेक्ट करना है। देखो एल ज़ीरो, फिर एल एन, उसके बाद लास्ट वाले नोड को इससे, देखो एल, एल वन, फिर इसको, अ, सेकेंड लास्ट नोड से L N minus one and so on, ठीक है, L two, L N minus two and so on. जैसे मान लेते हैं अगर वन टू थ्री फोर है तो वन के, वन को फोर से कनेक्ट किया, ठीक है, फिर टू को थ्री से कनेक्ट किया, है ना, कुछ इस तरह है। और देख लो फोर को टू, टू को थ्री एंड सो ऑन, कुछ इस तरह है। तो इस तरह आपको कनेक्ट करना है। You may not modify the value, और ऐसा मत कर देना कि आपने वैल्यू मॉडिफाई कर दिया, आपको रियल में कनेक्शंस को चेंज करना है, वैल्यू को चेंज नहीं करना है। कनेक्शन को ऐसा चेंज करो कि जब कोई बंदा उस Linked List को ट्रैवर्स करे तो उसको इस ऑर्डर में प्रिंट होता हुआ दिखे Linked List, ठीक है। जैसे ये एग्जांपल देख लो, वन टू थ्री फोर है, पहले वन को लिया, यहाँ मैं ग्रीन ब्लू पेन से दिखा देता हूँ, वन को लिया, फोर को लिया, उसके बाद, उसके बाद फोर से कनेक्ट किया टू को, तो इनका पॉइंटर देखो ये डिस्कनेक्ट हो गया, टू को कनेक्ट किया थ्री से, थ्री को बना दिया नल, तो one four two three, sorry one four two three होगा यहाँ पर, वन फोर टू थ्री, ठीक है। तो समझ में तो आ गया करना क्या है। इसको अलग-अलग अप्रोचेस से देखते हैं, बहुत सारे अप्रोचेस इसको करने के, ठीक है। सबसे पहले सबसे सिंपल अप्रोच देखेंगे जो हमारे मन में सबसे पहले आता है। तो देखो अप्रोच वन का intuition बहुत सिंपल है। मैंने आपको कल वाले प्रॉब्लम में भी बताया था पैलिंड्रोम Linked List में कि हमारी लाइफ आसान कब होती जब ये Linked List का झंझट नहीं होता। अगर मान लो मैं आपको एक सिंपल अरे दे देता वन टू थ्री फोर, तो आप सिंपली क्या करते, दो पॉइंटर लेते आई और जे, वन को फोर से, आई को जे से कनेक्ट करते, ठीक है, फिर जे को देखो आई प्लस वन से कनेक्ट कर देते, आई प्लस वन ये है ना, तो यानी कि फोर टू से कनेक्ट हो जाता, ठीक है। उसके बाद क्या करते, आगे बढ़ा देते, आई को आई प्लस वन में मूव कर देते, देखो आई यहाँ आ गया और जे को फिर यहाँ मूव कर देते एंड सो ऑन। फिर आई को देखो जे से कनेक्ट कर देते एंड सो ऑन, ठीक है। तो अरे है ना, आराम से देखो जे यहाँ लास्ट वाले नोड को पॉइंट कर रहा था तो जे माइनस माइनस करेंगे तो जे यहाँ आ जाएगा, और आई भी ईजी है, आई प्लस प्लस करेंगे तो आई यहाँ आ जाएगा, बट ये अरे है राइट, बट Linked List में ऐसा नहीं कर सकते। तो आपने नोटिस किया जो जे पॉइंटर है लास्ट वाला वो कितना ईजिली मूव कर पा रहा था जे माइनस माइनस करने में, बट यहाँ तो ऐसा कर नहीं सकते, यहाँ कैसे करोगे। तो मैंने आपको बताया था कि क्योंकि देखो आप यहाँ पर हो तो आप ट्रेवर्स तो ऐसे आराम से कर नहीं सकते क्योंकि Linked List है ना, देखो इसका इसका पॉइंटर यहाँ मूव कर रहा है, नेक्स्ट पॉइंटर इसका इधर मूव कर रहा है, हमें लेफ्ट मूव करना है, है ना, लेफ्ट मूव करना है पीछे साइड से, ताकि आप कनेक्ट कर सको इसको। इसको मान लेते हैं कनेक्ट करा, ठीक है, फोर से टू को जब कनेक्ट कर लिया तो फिर अब वापस यहाँ आ जाने चाहिए फोर के बाद, वो कैसे आओगे? तो एक तरीका बहुत सिंपल है कि भाई रिवर्स मार दो इतने पार्ट को, है ना, ताकि आप कनेक्ट करने में आसानी हो आपको। तो कोई बात नहीं, रिवर्स करके देख लेते हैं। अगर मान लेते हैं फिर से वही वाला दिमाग लाएंगे, कल पैलिंड्रोम वाले प्रॉब्लम में भी वही किया था ना हमने, मिडल से लेकर एंड तक को रिवर्स मार दिया था। तो अगर मिडल से लेकर एंड तक को रिवर्स मारोगे तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, फोर अब थ्री को पॉइंट करने लगेगा और थ्री जो है नल को पॉइंट करने लगेगा, ठीक है, ओके। अब जब रिवर्स कर दिया तो देखते हैं हमारा प्रॉब्लम आसान होता है कि नहीं। मान लेते हैं करंट ये है और जब मैंने रिवर्स किया होगा तो रिवर्स फंक्शन क्या करता था, इसका रिवर्स, रिवर्स करके और उसका हेड दे देता था। तो मुझे हेड भी मिल चुका है रिवर्स Linked List का, ठीक है। अब देखो rev, rev is equal to rev dot next करोगे तो आराम से आप यहाँ आ सकते हो, उल्टा ट्रेवर्स मार सकते हो, है ना। तो अब रेव यहाँ पर है, अब देखो आराम से आप कनेक्शन बना सकते हो। सबसे पहला कनेक्शन आपको क्या करना था कि करंट को, मतलब करंट का नेक्स्ट को रेव से कनेक्ट करना था, है ना, वन को फोर से कनेक्ट करना था। तो करंट का नेक्स्ट ये काट दिया, करंट का नेक्स्ट हमने चेंज कर दिया, वन को फोर से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ये कनेक्शन मेरा हट चुका है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहाँ मैं लिख देता हूँ कि करंट का नेक्स्ट इज इक्वल टू, देखो जो रिवर्स में है उसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है। बट हाँ, करंट का नेक्स्ट फिर करंट को फिर करंट का नेक्स्ट में जाना भी तो होगा बाद में, यहाँ जाना भी तो होगा। तो कोई बात नहीं, करंट का नेक्स्ट को हम एक टेम्प में स्टोर कर लेते हैं, temp is equal to current का नेक्स्ट, उसके बाद करंट का नेक्स्ट को चेंज करेंगे। ये रहा यहाँ पर कर दिया चेंज हमने, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्प है हमारा, ओके। अब ये, ये तो हमने ये कनेक्शन बना दिया। फिर याद करो फोर का भी तो कनेक्शन चेंज करना पड़ेगा, तो हमने हम क्या करेंगे, रेव का next will be equal to current का जो नेक्स्ट था, करंट का नेक्स्ट देखो कौन है, ये टेम्प है, है ना, तो यहाँ पर टेम्प होगा। तो हमने क्या किया देखो, तो ये कनेक्शन काट दिया और फोर को कनेक्ट कर दिया टू से, है ना, यही तो हमें चाहिए था, है ना। इसके बाद आप चाहोगे कि करंट आगे बढ़े और रेव, रेव पीछे जाए, है ना, तो करंट अपना, करंट को मैं टेम्प के बराबर कर दूंगा, current is equal to temp. और ऑब्वियसली बात है रेव को भी आपको लेफ्ट साइड मूव करना पड़ेगा, तो रेव का नेक्स्ट तो अभी हमने चेंज कर दिया, तो हमें स्टोर कर लेना चाहिए था ना, है ना। यहाँ पर कर लेते हैं टेम्प ऑफ रेव को पहले ही स्टोर कर लेना चाहिए था, रेव का नेक्स्ट याद करो, रेव का नेक्स्ट क्या था, ये था ना, थ्री था, है ना। तो यहाँ पर मैं पहले ही स्टोर कर लेना चाहिए था। अब मैं आराम से रेव को टेम्प प्रेव में मूव कर सकता हूँ, है ना। तो अब देखो मेरा रेव यहाँ पर आ गया, है ना, रेव मेरा यहाँ पर आ गया, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है।
अब देखो, अब कनेक्ट किसको करोगे, रेव का नेक्स्ट तो नल हो गया अब तो ना, रेव का नेक्स्ट तो इधर ही नल हो गया, ठीक है। तो अब तो हमें रुक जाना चाहिए, क्योंकि देखो अभी हमारा आंसर आ चुका है ऑलमोस्ट वन, वन के बाद देखो फोर आ रहा है, फोर के बाद देखो टू आ रहा है, टू के बाद देखो थ्री आ रहा है, और थ्री का नेक्स्ट ऑलरेडी हमने नल कर दिया था रिवर्स करते वक्त, तो हमारा आंसर इधर ही आ गया। तो हम रुकेंगे कब, ये जो हमने इतना इतना सारा स्टेप्स लिया है इसको रोकेंगे कब, जब तक, जब तक रेव, देखो रेव का नेक्स्ट अभी नल आ चुका है ना, तो रेव का next is not equal to null हो तब तक करते रहेंगे इन स्टेप्स को, है ना। इसीलिए मैं बोलता हूँ, मैं कल भी मैं दोहरा रहा था आपको कि Linked List के प्रॉब्लम्स में अगर आपने डायग्राम बना लिया ना तो आपका आधा प्रॉब्लम उधर ही सॉल्व हो जाता है। इसलिए Linked List के प्रॉब्लम्स ईजी होते हैं जनरली, क्योंकि आप डायग्राम जब बना लेते हो तो आपको चीज़ें आसान लगने लगती हैं, ठीक है। तो आपको इधर ही दिख गया कि रेव का नेक्स्ट नल है, तो आपको कोई फ़ायदा ही नहीं करने का, क्योंकि खुद आप देखो रेव का अगर आप करोगे भी तो रेव का नेक्स्ट आपने टेम्प प्रेव में सॉल्व स्टोर कर दिया, मतलब टेम्प प्रेव अभी नल है। करंट का नेक्स्ट देखो, करंट अभी यहाँ आ चुका था ना, करंट का नेक्स्ट तो ये है थ्री, है ना, तो यहाँ पर आपने टेम्प को टेम्प में थ्री स्टोर कर दिया। अब तो अब आप क्या करोगे, करंट का नेक्स्ट को रेफ के बराबर करोगे, भाई वो तो ऑलरेडी पॉइंट कर रहा है ना, करंट का नेक्स्ट तो ऑलरेडी प्रेफ को पॉइंट कर रहा है, रेफ को, तो क्यों कर रहे हो दोबारा वो स्टेप। जैसे ही रेव का नेक्स्ट नल आ जाएगा वैसे ही रोक दो, आगे बढ़ने का ज़रूरत ही नहीं है आपको, है ना। फिर देखो टेम्प का रे, यहाँ पर देखो रेव का नेक्स्ट आप टेम्प मार दोगे गड़बड़ हो जाएगी, रेव का नेक्स्ट आप चेंज करके टेम्प मार दे रहे हो। टेम्प क्या था मेरा, टेम्प था मेरा थ्री था, मतलब वापस से आप इसको इसी से कनेक्ट कर दोगे। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि जैसे ही आपको पता चल जाए कि रेव का नेक्स्ट नल आ चुका है तभी आप रोक दो, वरना आप आगे अगर स्टेप्स करोगे तो गड़बड़ हो जाएगी, है ना। वो आपको डायग्राम से ही दिख गया, इसीलिए मैं बोलता हूँ डायग्राम हमेशा बनाए करो Linked List का, है ना, बहुत आसान हो जाता है प्रॉब्लम, ठीक है। तो देखा है तो इसका स्टेप्स देखते हैं क्या क्या था, इसका स्टोरी पॉइंट्स क्या था कि भाई मैं सबसे पहले क्या करूँगा, कितने पार्ट को रिवर्स मारूंगा, इतने हाफ को रिवर्स मार देता हूँ, और क्या है ना, मिडल नोड से लेकर एंड तक के लिस्ट नोड को रिवर्स मार दूंगा, एग्जैक्टली जैसे कल हमने किया था पैलिंड्रोम Linked List वाले प्रॉब्लम में, ठीक है। तो पहले मैंने क्या बोला कि मिडल नोड निकाल देंगे, सेम कल वाला ही कोड यूज़ करेंगे, मिडल नोड निकाला, उसके बाद रिवर्स यहाँ नेक्स्ट स्टेप में लिख देते हैं, मिडल नोड निकाल लिया, याद करो कैसे निकालते थे, स्लो और फास्ट पॉइंटर से, ये तो आपको ऑलरेडी अब आ चुका है, राइट। मिडल नोड के बाद रिवर्स कर दो, मिडल नोड टू एंड, उसको रिवर्स मार दिया। उसके बाद सिंपल सा ये वाइल लूप लिख दो, ये वाला वाइल लूप है ना, राइट वाइल लूप, ठीक है, सिंपल सा ये वाला वाइल लूप कर दो, कहानी खत्म हो गया आपका इधर ही, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल अप्रोच था। और इसमें आपने देखा अपने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपने कितना लगाया, ओ ऑफ एन लगाया, क्योंकि हर एक नोड को आप एक बार विजिट कर रहे हो। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आपने क्या लगाया वो सोचो। देखो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, हमने एक्स्ट्रा कुछ भी ऑक्सिलरी स्पेस नहीं लिया है, ना कोई अरे लिया है ना कुछ लिया है, तो auxiliary space O of one होता है, ठीक है। लेकिन याद करो अगर आप इसको रिवर्स मार रहे हो, ये रहा रिवर्स कॉल कर रहे हो ना, तो ऑब्वियस सी बात है जब रिवर्स कॉल करोगे तो रिकर्शन के थ्रू करोगे, तो वहाँ पर रिकर्शन सिस्टम का स्टैक स्पेस यूज़ होगा। तो मैं लिख देता हूँ कि सिस्टम का स्टैक स्पेस यूज़ होगा ओ ऑफ एन रिवर्स करने में, ठीक है। ऑल्दो आप हाफ नोड को रिवर्स मार रहे हो, O of N by two होगा, बट कोई बात नहीं, आप टू को वन बाई टू को कांस्टेंट मान लो, ओ ऑफ एन लिख देते हैं स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी। लेकिन ये ऑक्सिलरी स्पेस नहीं है, ऑक्सिलरी स्पेस तो ओ वन है, हमने कुछ भी एक्स्ट्रा स्पेस नहीं लिया। तो ये अप्रोच वन अब अच्छे से क्लियर हो गया। अप्रोच वन का पहले कोड कर लेते हैं, उसके बाद अप्रोच टू पर आते हैं। तो चलो हम लोग सबसे पहले अपना अप्रोच वन कर लेते हैं। तो अप्रोच वन में याद है मैंने आपको क्या बोला था कि हमें मिडल वाले नोड को रिवर्स करना होगा, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, रिवर्स फंक्शन पहले ही लिख देता हूँ, और कल वाला ही रिवर्स फंक्शन है जो मैंने ऑलरेडी पढ़ा भी रखा है आपको, इसीलिए मैंने एज इट इज़ रिवर्स वाला फंक्शन देखो कॉपी पेस्ट मार दिया, ठीक है। अब रीऑर्डर का हम लोग लॉजिक लिखते हैं। देखो सबसे पहले आपको बोला था ना कि लिस्ट नोड, सबसे पहले मैं मिडिल नोड निकाल लूँगा, वहाँ से रिवर्स करना स्टार्ट करूँगा। और मिडिल नोड कैसे निकालते थे, head list node asterisk fast is equal to head, same वही तरीका, जब तक फास्ट हो एंड एंड फास्ट का नेक्स्ट हो तब तक मैं आगे जा सकता हूँ। Slow is equal to slow का next and fast is equal to fast का नेक्स्ट का नेक्स्ट। यही होता था मेरा स्लो और फास्ट पॉइंटर, ठीक है। अब मैं क्या करता था कि मैं बोलता था कि भाई नेक्स्ट हाफ जो सेकंड हाफ वाला लिस्ट नोड है, ठीक है, उसको रिवर्स करके ले आओ और उसका हेड रेव में असाइन कर दूंगा मैं, ठीक है। Reverse L L slow pointer मैंने भेज दिया, ठीक है। ये जो मिडल नोड था मेरा वो रिवर्स करके ले आएगा। इसके बाद लिस्ट नोड एस्ट्रिस्क करंट को मैंने हेड से हेड को पॉइंट करवाया। अब मैं वही सिंपल सा वाइल लूप लिख देता हूँ, और याद करो कब तक चलाऊंगा इसको, जब तक रेव का next is not equal to null हो, है ना, तब तक ही चलाएंगे। ये मैंने आपको बता दिया था ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले तो स्टोर कर लेते हैं list node asterisk temp of current, ठीक है, यानी कि करंट का नेक्स्ट जो है वो टेम्प में स्टोर कर लिया, और करंट का नेक्स्ट को अब चेंज कर देते हैं, रिवर्स के बराबर कर दिया, ठीक है। इसके बाद याद करो रिवर्स का भी नेक्स्ट चेंज होने वाला था ना, तो पहले तो रिवर्स का नेक्स्ट को स्टोर कर लेते हैं। List node temp of rev is equal to rev का नेक्स्ट को स्टोर कर लो। अब रेव का नेक्स्ट चेंज हो जाएगा ना, इज इक्वल टू याद करो टेम्प कर को वो पॉइंट करने लगेगा फिर, ठीक है। अब कुछ नहीं, करंट को मूव कर दो टेम्प कर में और रेव को मूव कर दो टेम्प रेव में, है ना, एज सिंपल एज दैट. और बस हो गया हमारा काम यहाँ पर। इसको मैं रन करके देख लेता हूँ, होपफुली रन हो जाना चाहिए। Let's see if able to pass all the test cases. Indeed yes, submit करके देखते हैं। Great, we have pass all the test cases. अब हम लोग आ जाते हैं अपने सेकंड अप्रोच पे, है ना। अब देखो अपने अप्रोच टू पर आते हैं। तो देखो अप्रोच वन में मैंने आपको एक चीज़ तो क्लियर कर दी थी कि अगर आपको समहाउ ये जो ये वाला पार्ट ऑफ अरे है, सॉरी Linked List, अगर वो आपको रिवर्स ऑर्डर में मिल जाए तब आप कनेक्शन आराम से कर सकते हो, क्योंकि आप ऐसे भी मूव कर पाओगे, फिर इसको फ्रंट से भी मूव कर पाओगे, तो कनेक्शन बनाना आसान हो जाएगा। तो मैं बोलता हूँ कि चलो आपने उसको रिवर्स करने के लिए इस, इस इतने पार्ट्स को रिवर्स में एक्सेस करने के लिए आपने इतने पार्ट को रिवर्स मार दिया था, याद है, अपने स्टेप नंबर टू में। बट अब देखो, अब रिवर्स जब कर रहे थे तो रिकर्शन से कर रहे थे, तो रिकर्शन में क्या होता है, सिस्टम का स्टैक यूज़ होता है। तो कोई बात नहीं, आप अपना स्टैक भी लिख सकते हो, है ना। जो चीज़ रिकर्शन से आप लिख रहे हो उसको, उसमें हो क्या रहा है, अंदर ही अंदर वो सिस्टम का स्टैक यूज़ कर सकते कर रहा है। तो कोई बात नहीं, आप अपना स्टैक यूज़ कर लो, खुद का एक स्टैक बना लो। ये देखो आपने खुद का स्टैक बना लिया, यहाँ पर आपने सारे नोड्स को डाल दिया, वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो, अगर आप इस स्टैक, इस स्टैक से, ये आपका स्टैक है, नोड को जब पॉप पॉप करोगे तो देखो रिवर्स ऑर्डर में आप नोड को एक्सेस कर पा रहे हो, पहले फोर फिर थ्री फिर टू, देखो रिवर्स ऑर्डर में आप एक्सेस कर पा रहे हो, तो आपका काम इधर ही हो जाएगा, है ना। आपको रिवर्स करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपने यहाँ पर स्टैक में नोड्स स्टोर कर लिया है तो आप रिवर्स ऑर्डर में उनको एक्सेस कर पा कर पा रहे हो, बहुत बढ़िया। तो अब देखो ऑब्वियस सी बात है, इतने हाफ मुझे चाहिए ना बस, मतलब फोर और थ्री चाहिए, क्योंकि मैं उसको वन और टू से कनेक्ट कर पाऊंगा, है ना। तो मैं क्या करूँगा, इसका साइज़ निकाल लेता हूँ। कितना साइज़ है देखते हैं, इसका साइज़ है चार, stack dot size, stack dot size चार है, उसको हाफ से डिवाइड कर दो, है ना, क्योंकि मैं फोर और थ्री को ही सिर्फ पॉप करूँगा, है ना, क्योंकि वन को फोर से कनेक्ट करना है, फोर को टू से कनेक्ट करना है, फिर टू को थ्री से कनेक्ट करना है, है ना। तो हाफ ही नोड्स को ना निकालेंगे स्टैक से। रिकर्शन में भी तो वही कर रहे थे, रिवर्स बस इतनी हाफ को कर रहे थे, तो मैं हाफ नो को ही निकालूंगा फोर और थ्री को, ठीक है। तो चलो निकालना स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले मैंने टॉप वाले नोड को पॉप कर लिया, ये मेरा है टॉप नोड।
Is equal to four है, ठीक है। और करंट नोड तो आप यहाँ से स्टार्ट कर ही सकते हो, क्योंकि फ्रंट से तो आप ट्रेवर्सल एनी how कर ही सकते हो ना, ठीक है। तो सबसे पहले अब खुद सोचो, तो, करंट का नेक्स्ट हमें चेंज करना था, तो करंट का नेक्स्ट हमने क्या कर दिया, टॉप नोड के बराबर कर दिया, ठीक है। बट हाँ, करंट का नेक्स्ट अब चेंज हो चुका है ना, तो उससे पहले आपको करंट का नेक्स्ट को इसको स्टोर कर लेना चाहिए था ऑलरेडी, है ना। तो मैं यहाँ पर स्टोर कर लेता हूँ, temp is equal to current का नेक्स्ट, है ना, क्योंकि करंट का नेक्स्ट अब चेंज होने वाला तो चेंज कर दिया, देखो फोर को अब पॉइंट कर रहा है, ठीक है। उसके बाद अब देखो करंट को मुझे मूव करना पड़ेगा यहाँ पर, तो current will be equal to temp. Current को देखो मैंने वापस टेम्प के बराबर कर दिया, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो आपको एक और चीज़ भी तो करना था ना, फोर को भी तो कनेक्ट करना था इस टू से, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या कर देना चाहिए था ऑलरेडी कि जो आपका टॉप नोड है फोर, उसका भी नेक्स्ट तो चेंज करना ना आपको, इज इक्वल टू करंट का नेक्स्ट ये टू था ना, जो कि हमने टेम्प में स्टोर किया था, तो यहाँ पर टेम्प से कनेक्ट कर दिया उसको। तो देखो अब मेरा फोर का नेक्स्ट है, अब ये टू को पॉइंट कर रहा है, यहाँ तक क्लियर है। तो मैंने एक नोड तो पॉप कर दिया फोर को, अब एक और नोड पॉप करना है, थ्री को मैंने पॉप किया, ठीक है। तो फिर से वही करते हैं, टॉप नोड मेरा अभी थ्री है, temp is equal to current का नेक्स्ट, तो मतलब टेम्प अभी ये है, है ना, करंट का next is equal to top node, सही बात है, करंट का नेक्स्ट को टॉप नोड के बराबर कर दिया, और सही बात है वो तो ऑलरेडी टॉप नोड के बराबर है, तो मतलब कोई फ़ायदा नहीं है, ये हो गया। उसके बाद देखो टॉप नोड का next is equal to temp, है ना। तो देखो यहाँ पर आपने एक, एक क्या गड़बड़ हो जा रहा है, टॉप नोड का नेक्स्ट, टॉप नोड हमारा अभी थ्री है, उसका नेक्स्ट टेम्प के बराबर हो गया, और टेम्प भी मेरा थ्री है, तो इसका थ्री का नेक्स्ट ये ना हो के अब थ्री का नेक्स्ट खुद थ्री बन चुका, तो एक साइकिल बन गया है। कोई टेंशन नहीं है, अभी थोड़ा वेट करो, अभी आपको समझ में आ जाएगा, है ना। अब देखो फिर नेक्स्ट स्टेप क्या था, देखो तो current is equal to temp, अब करंट को ठीक है हमने मूव कर दिया यहाँ पर, ठीक है, current is equal to temp. अब देखो दो ही नोड हमें निकालने थे स्टैक से, निकाल लिया, ठीक है। अब तो ऑब्वियस बात है हमारा सारा ऑपरेशन खत्म हो गया, मतलब ये ऑपरेशन हमें सिर्फ कब तक करना था, जब तक के जो है ग्रेटर देन ज़ीरो है तब तक ही करेंगे इसको, है ना, ठीक है। अब जैसे ही मैं बाहर निकला तो मुझे हमेशा हमें एक चीज़ क्या ध्यान देना पड़ेगा कि करंट जो है ना, देखो करंट किसको पॉइंट कर रहा है, करंट हमेशा ऐसे नोड को पॉइंट कर रहा होगा जो साइकिल में फंस चुका है, ठीक है। तो हमेशा कुछ नहीं करना, करंट का नेक्स्ट को हमेशा नल के बराबर कर देना, ठीक है। और मैं तो सजेस्ट करूंगा एक और एग्जाम्पल लो, ठीक है, जिसमें one two three four five ले लेना और उसमें देखना वहाँ पर भी बिल्कुल इसी तरह काम करेगा वो, है ना। इसीलिए मैं बोलता हूँ डायग्राम बनाओ, आपका काम आसान हो जाएगा, आधा प्रॉब्लम इधर ही सॉल्व हो जाएगा। ये लॉजिक भी आप सोचते होगे ना कि यार इतना कॉम्प्लेक्स लॉजिक मैंने कैसे कैसे लिख दिया, ये वाला ये वाला पार्ट मैंने कैसे लिख दिया भाई, डायग्राम बना के लिखा, ऐसे बिना डायग्राम बनाए मुझसे भी नहीं लिखा पाता ये। इसीलिए बोलते डायग्राम बनाओ तो आप खुद ब खुद कनेक्ट कर पा रहे हो, देखो डॉट्स को कनेक्ट कर पाओगे, खुद ब खुद आप लिख दोगे। फिर अब जैसे ही मैं वाइल लूप से बाहर निकला, मैंने देखा अरे यार ये करंट तो फंसा हुआ है, करंट का नेक्स्ट नल होना चाहिए था, तो करंट का नेक्स्ट मैंने यहाँ नल कर दिया, मेरा काम बन गया। अब देखो ध्यान दो, पहले वन प्रिंट होगा, उसके बाद फोर प्रिंट होगा, उसके बाद टू प्रिंट होगा, उसके बाद थ्री प्रिंट होगा, थ्री का नेक्स्ट मैंने क्या कर दिया, नल बना दिया, ठीक है, नेक्स्ट नल हो गया, हो गया आपका काम खत्म, है ना। इसीलिए बार बार रिपीट कर रहा हूँ, डायग्राम बनाया करो और उसके हिसाब से ये सब लाइंस लिखा करो। बिना डायग्राम बनाए आप ऐसा कॉम्प्लेक्स लॉजिक नहीं लिख सकते, ये जो लॉजिक मैंने लिखा है यहाँ पर, है ना। डायरेक्टली अगर मैं किसी को बताता कि हाँ ऐसे ऐसे कर दो, तो उसको मैं कैसे समझा पाऊंगा, वो नहीं समझ पाएगा, उसके लिए रट्टू रट, रटने वाली चीज़ हो जाएगी ये, है ना। ठीक है, तो हमारा अप्रोच टू भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर देखोगे तो ओ ऑफ एन है अभी भी, सारे नोट्स को एक बार विजिट कर रहे हैं, लेकिन देखो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इस बार ओ ऑफ एन हो गया। क्यों? क्योंकि हमने एक एक्स्ट्रा ऑक्सिलरी स्पेस ले लिया, स्टैक। लास्ट टाइम रिकर्शन के थ्रू हमने कर लिया था, इस बार हमने एक्स्ट्रा अलग से स्टैक ले लिया ताकि रिवर्स में हमको ये दोनों नोड मिल सके। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। तो अब आ जाते हैं अपने लास्ट अप्रोच में, जो कि मेरा फेवरेट अप्रोच है। ओके, और कल हमने लास्ट वाले अप्रोच, कल का अब अब कल का जो प्रॉब्लम था पैलिंड्रोम Linked List, उसमें याद है एक अप्रोच मैंने रिकर्शन से किया था। ठीक है, तो सेम चीज़ मैं यहाँ पर भी लगाऊंगा और देखो कितना मस्त तरीके से सॉल्व होता है। वो मेरा पर्सनल फेवरेट अप्रोच है। तो देखो अब हम लोग आए थे अपने सेकंड अप्रोच पे। सेकंड अप्रोच हमने क्या किया था, सिंपल स्टैक की मदद से नोड्स को रिवर्स ऑर्डर में एक्सेस कर लिया था। तो स्टैक में सबसे पहले डाल देते हैं सारे नोड्स को। Current is equal to head while current जब तक नल नहीं हो जाता तब तक स्टैक में मैं पुश करता रहूँगा सारे नोड्स को। Current current is equal to current का नेक्स्ट। ठीक है, अब देखो ध्यान दो, मैं साइज निकाल लेता हूँ, k is equal to S T dot size by two, है ना। सेकेंड हाफ का रिवर्स ऑर्डर में हाफ एलिमेंट्स निकालेंगे और फर्स्ट के हाफ एलिमेंट से कनेक्ट करेंगे उसको, है ना। Current is equal to head, वापस से करंट को वहाँ से स्टार्ट किया, और कितने नोड्स निकालेंगे, के नोड, जब तक के जीरो ना हो जाए, तो के माइनस माइनस कर देते हैं, जब तक के जीरो ना हो जाए तब तक। ठीक है, इसके बाद तो बहुत सिंपल था, list node asterisk top node को निकाल लो। ठीक है, S T dot top, S T dot pop, उसको पॉप कर लिया मैंने। यहाँ तक क्लियर है। इसके बाद देखो लिस्ट नोड एस्ट्रिस्क टेम्प में क्या कर दिया, करंट का नेक्स्ट को स्टोर कर दिया, जो हर बार करते थे। अब करंट का नेक्स्ट को चेंज कर दो, करंट का next is equal to top node, ठीक है। और टॉप नोड का नेक्स्ट भी तो पॉइंट करेगा किसको, करंट के नेक्स्ट को। करंट का नेक्स्ट टेम्प था, ठीक है, और करंट को आप टेम्प के पास मूव कर दो। जैसे ही बाहर निकलते तो याद करो मैंने बोलता, मैं बोलता था ना कि करंट जो हमेशा लास्ट नोड में आके रुका रहेगा और हमारा फ़र्ज़ बनता है कि उसके नेक्स्ट को मैं नल कर दूँ। और ये हम डायग्राम से ही पकड़ पाए थे, बिना डायग्राम देखे आप ऐसे कॉर्नर केसेस कैसे पकड़ सकते हो। इसीलिए तो इंटरव्यू में भी वो बोलता है ना कि एक बार ड्राई रन करके चेक करो if your logic is correct. तो एक अच्छा एग्जाम्पल लेकर ड्राई रन किया करो अपने कोड को, वो यही आपसे एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। तो let's see if able to pass all the test cases. Okay, यहाँ पर हमने स्पेलिंग रॉन्ग कर दिया है, टॉप नोड होगा ये, टॉप नोड, ठीक है। रन करके देखते हैं, उसके बाद सबमिट कर देंगे। इंडीड यस, सबमिट करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Great, we have pass all the test cases. तो चलो अब आ जाते हैं अपने अप्रोच थ्री, यानी कि मेरा पर्सनल फेवरेट अप्रोच पे। तो अब देखो, अब अप्रोच थ्री पर आते हैं। याद है कल मैंने आपको अप्रोच थ्री में, सॉरी कल का जो मैंने आपको प्रॉब्लम करवाया था पैलिंड्रोम Linked List, उसमें मैंने बोला था ना कि देखो आपको अलग से रिवर्स फंक्शन जो लिखना पड़ रहा था ना कि इसको रिवर्स कर रहे हो, तो रिवर्स क्यों करना पड़ रहा था, क्योंकि आपको बस इत, इतना ही काम था कि आप ना इतने नोट्स को इस ऑर्डर में एक्सेस कर सको, पहले फोर मिल जाए फिर थ्री मिल जाए। तो आपने क्या किया था उसके लिए, आपने इसको रिवर्स ही कर दिया था। तो लेकिन मैंने आपको एक ऑल्टरनेटिव भी बताया था कि भाई रिवर्स करने की ज़रूरत क्या है, रिकर्शन कुछ इस तरह काम करता है कि आपको रिवर्स में ये सारे नोट्स मिल सकते हैं। कैसे, आप रिकर्शन कॉल कर दो इस पर। मान लेते हैं आपने रिकर्शन लिखा वन, वन ने अपने नेक्स्ट पे कॉल मारा, टू, टू ने अपने नेक्स्ट पे कॉल मारा, इसने रिकर्शन कॉल किया, थ्री ने अपने नेक्स्ट पे कॉल मारा, फोर, फोर ने अपने नेक्स्ट पे कॉल मारा, तो यहाँ नल मिल गया मुझे। तो अब रिकर्शन वापस से रिवाइंड होता है ना, तो देखो वापस से आपको फोर मिल गया यहाँ पर, फिर से रिवाइंड होगा, वापस से आपको थ्री मिल गया। तो देखो आप उल्टे तरीके से भी एक्सेस कर सकते हो, टू फिर वन। तो यही दिमाग हमने कल भी लगाया था और आज भी यही दिमाग लगाएंगे, ठीक है, कि मैं सिंपली एक रिकर्शन मारूंगा, ठीक है, और रिकर्शन कैसे मारूंगा याद करो, कल के जैसा ही मारूंगा बिल्कुल। सॉल्व लिखा, इसको हेड भेजा, ठीक है, और यहाँ पर सॉल्व लिखा, हेड फंक्शन डिफाइन कर देते हैं। सिंपली देखो ये बंदा अपने नेक्स्ट के लिए रिकर्शन कॉल कर देगा। इससे फ़ायदा क्या होगा, जब ये ये रिकर्शन कॉल होता जाएगा होता जाएगा होता जाएगा, फिर वापस जब लौटेगा ना तो मुझे इस हेड का एक्सेस होगा तब रिवर्स ऑर्डर में, है ना, रिवर्स ऑर्डर में मैं हर एक हेड को एक्सेस कर पाऊंगा। बिल्कुल कल वाली बात बता रहा हूँ, कुछ नया नहीं बता रहा। इसलिए अगर आपने पैलिंड्रोम Linked List का मेरा वीडियो नहीं देखा है तो देख लो, उसमें रिकर्शन वाला बस अप्रोच देख लेना, मेरा पर्सनल फेवरेट अप्रोच है वो, ठीक है। तो <clears throat> हमने क्या किया यहाँ पर देखो, ध्यान दो, और वहाँ पर हम लोग क्या करते थे, एक ग्लोबल में करंट नोड लेते थे। एक ग्लोबल नोड होता था करंट, जो स्टार्टिंग वाले पॉइंटर नोड से पॉइंट कर रहा होता था और वो आगे की तरफ मूव करता था। और रिकर्शन की वजह से हम रिवर्स ऑर्डर में इसको एक्सेस भी कर पाते थे, है ना। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी आज भी यहाँ करेंगे, ठीक है। अब देखो मैंने रिकर्शन कॉल मारा, अ, तो इधर गया, फिर इधर गया, फिर इधर गया, फिर इधर गया, नल आ गया। अब वापस से रिकर्शन रिवाइंड हो रहा है, मतलब अब ये मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, अभी मैं यहाँ खड़ा हूँ, तो मेरे पास फोर है, ठीक है। तो अब देखो मेरे पास फोर है और करंट जो है वन को पॉइंट कर रहा है, है ना। तो अब ऑब्वियस से ऑब्वियस सी बात है, आप आराम से अब कनेक्ट कर सकते हो ना। देखो करंट का नेक्स्ट को आप हेड के बराबर कर, इसके बराबर कर दो, क्योंकि अभी आपका रिकर्शन यहाँ पर है तो हेड आपका यहाँ पर है एक्चुअली में, है ना। रिकर्शन रिवाइंड हो रहा है अभी, ठीक है। तो हेड को आपने कनेक्ट कर दिया, यानी कि वन को आपने फोर से कनेक्ट कर दिया। वन का यानी कि आपने ये पॉइंटर तोड़ के आपने वन को ऐसे हेड से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। बट हाँ, करंट को फिर आपको आगे भी बढ़ाना पड़ेगा, तो आप टेम्प में स्टोर कर लेना इस ये करने से पहले कि करंट का नेक्स्ट क्या है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। करंट का नेक्स्ट क्या है वो आपने स्टोर कर लिया टेम्प में, तो मतलब टेम्प ये है आपका, ठीक है। इसके बाद आपको एक और चीज़ करना होता था, याद करो, हेड का नेक्स्ट को टेम्प के बराबर करना होता था, क्योंकि वन को फोर फिर फोर को टू से भी तो कनेक्ट करना है। तो मतलब आपने क्या किया यहाँ पर, हेड का next is equal to simply आपने टेम्प के बराबर कर दिया। यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब इसके बाद हेड तो खुद ब खुद ये तो रिवाइंड हो जाएगा रिकर्शन। अब रिकर्शन जब रिवाइंड होगा तो खुद ब खुद ये मैं यहाँ पर आ जाऊँगा, है ना। तो हेड खुद ब खुद यहाँ आ जाएगा, क्योंकि आपका रिकर्शन का फ्लो जब रिवाइंड हो रहा है तो हेड यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा और आप करंट को टेम्प में मूव कर दोगे। करंट अब आपका यहाँ पर आ गया। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो फिर से ये सारे स्टेप्स होंगे ना, ये सारे स्टेप्स फिर से अब एग्जीक्यूट होंगे। अभी टेम्प में मैंने करंट डॉट नेक्स्ट को स्टोर कर दिया, मतलब टेम्प में अभी थ्री है, ठीक है, मतलब ये टेम्प है मेरा अभी। और करंट डॉट नेक्स्ट को मैंने हेड के बराबर कर दिया, जो कि ऑलरेडी है, इट्स फाइन. करंट का नेक्स्ट हेड के बराबर हो गया, विच इज़ गुड. हेड का next is equal to temp के बराबर कर दिया। देखो फिर से सेम गड़बड़ हो रहा है, हेड का नेक्स्ट आपने ये तोड़ दिया और उसको टेम्प के बराबर कर दे रहे हो वापस से, ठीक है। तो देखो साइकिल बन गया, थ्री जो है खुद को ही पॉइंट कर रहा है। तो यहाँ पर बस आप सिंपल सा ये चेक लगा देना कि अगर टेम्प जो है वो खुद हेड के बराबर है तो हेड का नेक्स्ट अगर टेम्प के बराबर करोगे तो साइकिल बन जाएगा ना। तो यहाँ पर ऐसे कर देना कि टेम्प अगर हेड के बराबर हुआ, if temp is equal equal to head question mark, अगर ऐसा हुआ temp is equal to head हुआ तो कोई बात नहीं, नल असाइन कर देंगे हेड के नेक्स्ट को। तो देखो हेड का नेक्स्ट को मैंने इस बार नल असाइन कर दिया, क्यों? क्योंकि देखो हेड और टेम्प बराबर है। और अगर ऐसा नहीं है, नहीं होता तो याद करो टेम्प असाइन कर देते थे और क्या, जो टेम्प असाइन कर रहे थे पहले वही टेम्प असाइन कर देते। और अगर हेड और टेम्प दोनों एक दूसरे के बराबर है तो हेड का नेक्स्ट को टेम्प के बराबर करो तो साइकिल आ जाएगा। तो उस केस में देखो मैंने नल असाइन कर दिया, तो देखो हेड का नेक्स्ट अभी नल हो चुका है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। और टेम्प ये था, करंट को मैंने टेम्प में लास्ट में क्या करते थे, हाँ करंट को लास्ट में टेम्प में मूव भी तो करना पड़ता था, ठीक है, ठीक है। तो करंट फिर आ जाएगा यहाँ पर टेम्प, यहाँ पर आ गया मेरा करंट। और रिकर्शन जब रिवाइंड हो रहा होगा, है ना, तो ऑब्वियस सी बात है हेड यहाँ आ चुका होगा, है ना। रिकर्शन जब रिवाइंड हो रहा होगा तो हेड यहाँ आ चुका होगा। अब एक चीज़ ध्यान दो, इधर बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब देखो वापस से करंट का नेक्स्ट अभी क्या है भाई, करंट का नेक्स्ट नल आ चुका है। करंट का नेक्स्ट नल आ चुका मतलब पता है इसका मतलब क्या हुआ कि पक्का हेड आगे निकल गया, करंट आगे निकल, इधर निकल गया, मतलब आपने ऑलरेडी कनेक्शन सारे बना दिए हैं, ठीक है। तो अगर temp is equal to is equal to null हुआ, सॉरी करंट का नेक्स्ट अगर नल हुआ, ठीक है, ये रहा, तो आप इधर से ही रिटर्न कर देना, आगे कुछ मत करो, आपका काम ऑलरेडी हो चुका है, इधर से रिटर्न हो जाओ, ठीक है, अगर वो नल हुआ तो। यहाँ तक क्लियर है, ओके। तो देखा जाए तो हमने ये प्रॉब्लम सॉल्व कर लिया है। और देखो अगर मैं आपको बिना ये डायग्राम दिखाए ये स्टेटमेंट्स लिख देता तो आप नहीं समझ पाते मैं क्या कर रहा हूँ, इसीलिए मैं बोलता हूँ खुद से डायग्राम बनाओ और खुद से ये स्टेटमेंट्स लिखो। ये तो मैंने आपको बता दिया बस, है ना, मेरे अंडर मेरे मैंने डायग्राम बनाया उसके हिसाब से मैंने खुद अभी लिखा है, मुझे ऐसा कुछ याद नहीं है। मैं डायग्राम देख रहा हूँ, खुद लाइन लिख रहा हूँ, मुझे ऐसा कुछ याद नहीं कर रखा है मैंने। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा ये इस पार्ट को इरेज करो, डायग्राम बनाओ और खुद से ये स्टेटमेंट लिखने की कोशिश करो, क्योंकि देखो मैंने आपको intuition तो समझा दिया कि रिकर्शन लिखने की वजह से आप लास्ट नोड को एक्सेस कर सकते हो, फिर उसके बाद वाले नोड को एक्सेस कर सकते हो, क्योंकि रिकर्शन रिवाइंड होता है। तो वो लॉजिक यूज़ करके आप खुद से लिखने की कोशिश करो, और क्या, खुद से लिखोगे तभी तो सीख पाओगे, है ना। तो देखो यहाँ पर आपका आपने ऑलमोस्ट कोड पूरा लिख दिया है, ठीक है। बस एक और एग्जाम्पल मैं आपको दिखाता हूँ, वहाँ से एक और चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी, फिर आप कोड करने के लायक हो जाओगे, ठीक है। बट देखो उस एग्जाम्पल में आने से पहले स्टोरी टू कोड कर ही लेते हैं, क्योंकि हमने इतना कुछ तो समझ लिया ना, हमें तो लग रहा है करेक्ट है हमारा सोल्यूशन, ठीक है। तो सिंपल से मैंने आपको क्या बोला था कि सॉल्व लिखेंगे, हेड पास कर देंगे और रिकर्शन कॉल मार मार के मार मार के आगे तक पहुंच जाएंगे, ताकि रिवाइंड जब हो रिकर्शन तो मैं रिवर्स ऑर्डर में हेड को एक्सेस कर सकूं। हेड का नेक्स्ट देखो मारते गए रिकर्शन, फिर जब ये रिकर्शन रिवाइंड होगा तो मुझे रिवर्स ऑर्डर में हेड मिलता चला जाएगा। और मैंने बोला था ना कि मैं एक लिस्ट नोड एस्ट्रिस्क करंट को ग्लोबल में ले लूँगा, ठीक है, जिसको मैं हेड के बराबर कर दूंगा। यहाँ तक क्लियर है, ओके। अब देखो ध्यान दो, जब मैं रिवर्स ऑर्डर में जब रिकर्शन कॉल हो रहा होगा तो एक समय आएगा ना कि ये बेस केस इसका हिट कर जाएगा, मतलब हेड जब नल के बराबर हो जाएगा, if head is equal to is equal to अगर नल के बराबर हो गया तो कुछ नहीं, तब तो आपको रिटर्न कर जाना, तब तो आप कुछ नहीं कर सकते। जब नल है हेड तो क्या ही कनेक्शन बनाओगे, रिटर्न हो जाओ, ठीक है। अब जब आप रिटर्न हो गए हो तो आप करेंटली आप इस हेड पर हो, है ना, लास्ट वाले नोड पर हो, और करंट आपका स्टार्टिंग वाले हेड को पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो आप दोनों को आप एक्सचेंज कर सकते हो आराम से। मतलब क्या कर सकते हो कि करंट का नेक्स्ट को आप, आप लास्ट वाले नोड से कनेक्ट कर सकते हो। तो अभी ये लास्ट वाले नोड को पॉइंट कर रहा है क्योंकि मैं रिकर्शन के एकदम एंड में हूँ अभी, ठीक है। लेकिन हाँ, करंट का नेक्स्ट चेंज करने से पहले करंट उसको, उसको स्टोर कर लो, temp is equal to current का नेक्स्ट, उसको स्टोर कर लो, ठीक है। हेड का करंट का नेक्स्ट को फिर हेड के बराबर कर दिया। देखो यही कर रहे थे, स्टोर किया, करंट का नेक्स्ट को हेड के बराबर किया, फिर हेड का नेक्स्ट को ऐसे करते थे ना, हेड का next is equal to temp के बराबर करते थे। लेकिन अगर टेम्प खुद हेड के बराबर हुआ तब तो नल असाइन करोगे, है ना, मतलब हमने सारा कनेक्शंस बना दिया है और लास्ट नोड है ये, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो ठीक है, टेम्प को हेड का नेक्स्ट को टेम्प के बराबर कर देंगे, ओके। उसके बाद करंट को ऑब्वियस से आगे मूव करना पड़ेगा, करंट इज इक्वल टू वापस टेम्प के बराबर कर देंगे, है ना। एक बस इंपॉर्टेंट चेक यहाँ पर मैंने क्या बताया था कि अगर ये नल निकल गया करंट, देख रहे हो, इसका मतलब क्या हुआ कि हेड ना करंट को क्रॉस कर चुका है, हेड इधर आ चुका है, करंट इधर आ चुका है, और आपने सारे कनेक्शन बना दिए हैं। तो अब इधर ही चेक कर लेना कि करंट का नेक्स्ट अगर नल है, जैसे यहाँ पर, हम्म, इसको नीचे मूव कर देते हैं, इसको नीचे मूव कर दो और इधर ही चेक कर लो करंट का जो नेक्स्ट है, इफ करंट का नेक्स्ट ही मेरा अब नल आ चुका है, तब तो कुछ नहीं करना, इधर से ही रिटर्न हो जाओ, मतलब आपने सारे कनेक्शंस कर दिए हैं। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो देखा है तो हमने कोड पूरा लिख दिया, यही हमारा कोड है, दैट्स इट. अब मैं अपने लास्ट एग्जांपल पर आ जाता हूँ। तो देखो ये लास्ट एग्जांपल लेते हैं, इसमें ध्यान दो मेरा लेंथ ऑड है हमारे Linked List का, ठीक है। करंट तो यहाँ को पॉइंट कर रहा था ग्लोबल वेरिएबल, और रिकर्शन मार मार के मैंने क्या किया था, रिकर्शन मार मार के आगे बढ़ गया था ताकि रिवाइंड जब रिकर्शन होगा तो हेड फिर यहाँ आएगा, फिर हेड यहाँ आएगा एंड सो ऑन, ठीक है। तो देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं हमारा अप्रोच। मान के चलते रिकर्शन आ गया, अब मैं करंटली इस हेड में खड़ा हूँ, ये मेरा अभी हेड है, ठीक है। तो मैं रिवाइंड हुआ तो यहाँ पर अब मुझे ये सारे स्टेप्स करने पड़ेंगे। Temp is equal to current का नेक्स्ट, यानी कि टेम्प ये हो गया मेरा, और क्या है करंट का नेक्स्ट नल है क्या, नहीं है नल। करंट का next is equal to head, current का नेक्स्ट मैंने ये चेंज करके हेड के बराबर कर दिया, बढ़िया। उसके बाद क्या है, हेड का next is equal to temp के बराबर कर दो, अगर टेम्प नल नहीं है तो, टेम्प नल नहीं है तो हेड का नेक्स्ट को देखो मैंने क्या किया, टेम्प के बराबर कर दिया, बढ़िया। वन के बाद फाइव, फाइव के बाद टू, ओके। अब तब सब कुछ सही लग रहा है। अब देखो रिकर्शन रिवाइंड होगा, बट उससे पहले मैंने क्या बोला था, करंट को टेम्प के बराबर कर देना, ठीक है। तो करंट अब मेरा यहाँ आ गया, है ना। अब जब रिकर्शन रिवाइंड होगा तो हेड खुद ब खुद यहाँ आ चुका होगा, है ना। अब मैं इस स्टैक फ्रेम में हूँ रिकर्शन के, जहाँ पर हेड की वैल्यू फोर थी, ठीक है। ओके, फिर से वही करेंगे, करंट का नेक्स्ट को टेम्प में स्टोर कर दिया, मतलब टेम्प अभी यहाँ पर है। उसके बाद क्या था, ये स्टेप हो गया। क्या करंट का नेक्स्ट नल है? नहीं, ये नहीं है। करंट का नेक्स्ट हेड के बराबर कर दो, मतलब करंट का नेक्स्ट, करंट का नेक्स्ट को हेड के बराबर कर दिया, ठीक है। उसके बाद क्या है, हेड का नेक्स्ट को टेम्प के बराबर कर दो, अगर टेम्प नल नहीं है तो। सही बात है, टेम्प नल नहीं है ना, तो हेड का नेक्स्ट को मैंने क्या किया, टेम्प के बराबर कर दिया। तो हेड का नेक्स्ट अब इसको पॉइंट कर रहा है, इसको पॉइंट नहीं कर रहा है, इसको काट देते हैं, है ना, ठीक है। अब लास्ट में क्या कि करंट को टेम्प के बराबर कर दो, ठीक है। करंट को मैंने क्या किया, टेम्प के बराबर कर दिया, आगे आगे, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखना, ध्यान देना, अब जब रिकर्शन मेरा रिवाइंड होगा तो हेड ऑटोमेटिकली अब यहाँ आ चुका होगा इस थ्री के पास, मतलब अब हम स्टैक के उस फ्रेम में आ चुके हैं, रिकर्शन स्टैक के उस फ्रेम में आ चुके हैं जहाँ पर हेड थ्री को पॉइंट कर रहा था, ठीक है। अब अगर आपने ये स्टेप लगा दिया तो देखते हैं क्या प्रॉब्लम होता है। Temp is equal to current का नेक्स्ट, करंट अभी थ्री है, उसका नेक्स्ट तो अभी फोर को पॉइंट कर रहा है, तो टेम्प यहाँ पर आ गया, ठीक है। करंट का नेक्स्ट नल है क्या? नहीं, करंट का नेक्स्ट नल नहीं है। करंट का next is equal to head कर दो, करंट का नेक्स्ट देखो, करंट का नेक्स्ट हेड के बराबर कर दो, हेड भी यही है भाई मेरे, फिर से साइकिल बना दिया आपने, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपको यहाँ आगे नहीं बढ़ना चाहिए था जब करंट और हेड बराबर हो चुके हैं। देखो, जब करंट और हेड एक जगह आ चुके हैं तो करंट का नेक्स्ट आप हेड करोगे तो साइकिल बनेगा ना, ये ये डेंजरस लाइन है ये, ठीक है। तो करंट और हेड जब एक साथ आ जाए, मतलब यहाँ आपको एक और चेक डाल देना चाहिए था कि अगर करंट जो है वो हेड के बराबर आ गया, ठीक है, तो उस केस में आपको क्या करना है, देखो ध्यान देना, उस केस में आपको क्या करना है, सबसे पहला चीज़ आपको ये करना चाहिए था कि थ्री तो लास्ट नोड है, मतलब अगर करंट हेड के बराबर आ गया मतलब हम लोग लास्ट नोड में पहुँच चुके हैं, वन फाइव के बाद टू के बाद फोर के बाद थ्री, तो थ्री लास्ट नोड आ चुका है, तो थ्री का नेक्स्ट को नल कर दो क्योंकि ये लास्ट नोड है। तो यहाँ पर मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर करंट हेड के बराबर आ गया मतलब पक्का करंट जो है वो लास्ट नोड है, तो करंट का नेक्स्ट को नल के बराबर कर दो, ठीक है, करंट का नेक्स्ट को नल के बराबर कर दिया, ठीक है। उसके बाद आप रिटर्न हो जाओ, उसके बाद रिटर्न हो जाओ ना, उसके बाद आप करोगे क्या, सब तो हो गया, आपका काम खत्म हो गया। देखो वन, उसके बाद फाइव, उसके बाद टू, उसके बाद फोर, उसके बाद थ्री, आपका काम ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। तो इसीलिए देखा डायग्राम बनाने का फ़ायदा, डायग्राम से ही आपने ये इतना ये वाला लॉजिक भी लिख दिया, तो ये लॉजिक को भी आपको वहाँ ऐड करना चाहिए था यहाँ पर, ये जो है ना ये वाला पार्ट कि अगर करंट का next is equal to null हुआ तो रिटर्न कर जाओ। और एक और केस किया कि else if current is equal to head के बराबर हो गया तो ये करो और रिटर्न हो जाओ। तो ये एक्स्ट्रा चीज़ आपको ऐड करनी चाहिए थी यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर पॉइंटर दे देता हूँ, इसको आपको यहाँ पर ऐड कर देना इधर एल्स if में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ आपको समझ में आ गई। अब तो आप रेडी हो चुके हो कोड करने के लिए। इसमें आपने फ़ायदा देखा, आप, आपको अलग से रिवर्स फंक्शन नहीं लिखना पड़ा। कल वाले प्रॉब्लम में भी, पैलिंड्रोम Linked List में भी अलग से रिवर्स फंक्शन नहीं लिखना पड़ा। तो इसीलिए अगर इंटरव्यूअर आपको बोलता है कि अलग से रिवर्स फंक्शन मत लिखो, ठीक है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, है ना। रिकर्शन मार मार के एंड तक चले जाओ, फिर रिकर्शन खुद रिवाइंड होगा, तो रिवाइंड जब होगा तो आप रिवर्स ऑर्डर में खुद ब खुद एक्सेस कर पाओगे Linked List को। तो देख रहे हो ये भी एक कैटेगरी है Linked List का, है ना। ऐसे क्वेश्चंस भी कैटेगरी होते हैं Linked List के, जहाँ पर आपको रिवर्स फंक्शन अलग से नहीं लिखना पड़ा, आपने रिकर्शन का ही इस्तेमाल करके लॉजिक को कंप्लीट कर लिया, ठीक है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखें, ओ ऑफ एन है, सारे नोट्स को एक बार विजिट कर रहे हैं। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या हुआ, आपने अलग से कोई स्पेस लिया नहीं लिया, ना आपने अरे लिया, ना स्टैक लिया, ना कुछ लिया अलग से, तो ऑक्सिलरी स्पेस मतलब आपने एक्स्ट्रा कुछ खुद से नहीं लिया, तो auxiliary space O of one होगा। लेकिन हाँ, आपने रिकर्शन कॉल मारा है ना, ये रहा यहाँ पर, ये जो रिकर्शन कॉल मारा है उसके लिए आपको सिस्टम का रिकर्शन स्टैक स्पेस आपने यूज़ किया होगा, तो वो लग जाएगा आपका ओ वन। वो क्या है, सिस्टम स्टैक स्पेस, ठीक है। तो चलो इसको भी कोड करते हैं और फिर फिनिश करते हैं। तो देखो अप्रोच थ्री पर आते हैं। अप्रोच थ्री मैंने पहले ही बोल दिया था कि मैं सिंपली एक सॉल्व फंक्शन कॉल कर दूंगा, वहाँ हेड को पास कर दूंगा, ठीक है। और हाँ, एक लिस्ट नोड एस्ट्रिस्क करंट ले लिया, ग्लोबल पॉइंट वेरिएबल, और उस करंट में मैंने हेड को असाइन कर दिया था, ठीक है। अब मैं सिंपली सॉल्व फंक्शन कॉल कर देता हूँ। अब देखो ध्यान दो, सॉल्व फंक्शन पे मैं आता हूँ, वॉइड सॉल्व, ठीक है, लिस्ट नोड एस्ट्रिस्क हेड, ठीक है। अब देखो मैंने क्या बोला था, सिंपल सॉल्व को कॉल करता रहूँगा, सॉल्व हेड का नेक्स्ट एंड तक पहुँच जाऊँगा करते करते ऐसे, और ऊपर बेस केस लिखना पड़ेगा कि अगर हेड मेरा नल के बराबर हो जाता है तब तो कुछ कर नहीं सकते, रिटर्न कर जाएंगे, है ना। तो इतना तो हमने कर दिया। इससे मदद से क्या हो जाएगा कि अब मैं जब रिकर्शन रिवाइंड होगा तो मैं लिस्ट Linked List के एंड नोड से फर्स्ट नोड तक ट्रैवर्स मारूंगा, रिवाइंड हो रहा है ना रिकर्शन, ठीक है। इसके बाद मुझे क्या करना था, list node asterisk temp of current, या तो टेम्प नोड ले लो, temp is equal to current का नेक्स्ट, है ना। इफ, लेकिन मैंने बोला था ना कि अगर करंट का नेक्स्ट ही मेरा नल निकल आया, ठीक है, मतलब हमारा काम इधर ही ख़त्म हो चुका है, सिंपली आप रिटर्न हो जाओ। लेकिन एल्स if अगर मेरा हेड जो है वो करंट के बराबर है तो इसका मतलब क्या हुआ, बस मुझे लास्ट नोड में मैं पहुंच चुका हूँ, हेड का नल को नल कर दो, या फिर करंट का नेक्स्ट को नल कर दो, हेड और करंट अभी दोनों बराबर है, और रिटर्न कर दो। और अगर ऐसा नहीं है, राइट, अगर ऐसा नहीं है तो सिंपली करंट का नेक्स्ट किसको पॉइंट करने वाला था, हेड को, ठीक है, और हेड का नेक्स्ट किसको पॉइंट करने वाला था, करंट का जो नेक्स्ट है मतलब टेम्प को। लेकिन अगर मेरा temp is equal to is equal to null हुआ तो, सॉरी नल नहीं, अगर हेड के बराबर ही हुआ तो साइकिल बन जाएगा ना, तो उस केस में हम यहाँ पर नल असाइन कर देंगे, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो टेम्प ही असाइन कर देंगे। यहाँ तक क्लियर है। और वापस को से करंट को टेम्प में मूव कर दो, है ना, करंट फिर आगे बढ़ेगा तो करंट को मैंने टेम्प में मूव कर दिया, और टेम्प में मैं देखो करंट का नेक्स्ट मैंने स्टोर कर दिया था यहाँ पर, ठीक है। तो ये हमने सॉल्व फंक्शन लिख दिया, रन करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. Indeed yes, submit करके देखते हैं। Great, I hope I was able to help. See you guys in the next video. Thank you.